आप एक एक करके सब पहन दो पूजन मैंने करवा दिया एक देसी मुंगा है एक इटेलिन मुंगा है उखराज है और ये मोती जो है ना ये बहुत पीशियस है एक लौता मोती है लखनौ के अंदर दूसरा मोती नहीं है ऐसा ओरिजनल मोती है और एक ही पीश था मेरे पास ठीक है एक्षिरी में क्या होता है स्टोंस बहुत महँगे महँगे आता है जितने में मैंने आपको ये सारे पत्थर पहना दियें उतने में केवल एक आता है थोड़े दिनों के बाद जो आपके काम बन जाएंगे तो मैं इन्हें चेंज करवाकर इससे भी बड़े और अच्छे पहना दोगा मेरे पास हैं लेकिन मैं आभी आपके बजट के हिसाब से पहना रहूँ जिसके पास जितनी ताकत होती है और जो जरूरी होता है उसी लिहास से मैंने ये बनवा दिया तिकोन में इटेलियन मुंगा वो हो गया और देसी मुंगा ये हो गया ये उखराज है एकडम चमकदार पुखराज जो होता है या जो पत्थर होता है वो नकली होता है या फिर वो बहुत महंगा होता है यह ओरिजिनल यलो सिफायर हल्की सी पीली आभा के साथ और यह इटेलियम मुंगा है और यह मोती सालों पुराना मेरे पास पड़ा हुआ और था भी बहुत पौरानिक पते हैं और किसी राजा महराजा की टाइम का है और मैंने आपको बहुत सीशे दिया है क्योंकि आपका ज करना है और शिवलिंग पर अधाय को जाप करना है और शिवलिंग पर